Hello everyone, welcome to our new blog. आज के वीडियो में हम जानेंगे कि रैबिट को पालने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो इससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं कि रैबिट पालने के फ़ायदे क्या हैं। तो सबसे पहला फ़ायदा है कि रैबिट को हम अपने घर में रख सकते हैं, अपने साथ रख सकते हैं। दूसरा फ़ायदा है रैबिट कैट डॉग पैरोट की तरह शोर नहीं करते, ये बहुत ही शांत एनिमल होते हैं। तीसरा फ़ायदा यह है कि रैबिट घास, हरी पत्ते ये सब चीज़ ही खाते हैं, ये शाकाहारी होते हैं। चौथे फ़ायदे ये होते हैं कि रैबिट घर की सुंदरता को बढ़ाते हैं, क्योंकि रैबिट बेहद सुंदर और क्यूट होते हैं। इन्हें देखकर सभी खुश होते हैं, फिर वो चाहे बच्चे हो, बड़े हो या बूढ़े हो। पांचवा फ़ायदा ये है कि ऐसा माना जाता है कि रैबिट को घर में रखने से नेगेटिव एनर्जी नहीं आती है। अगर हमारे घर में पहले से ही नेगेटिव एनर्जी हो तो रैबिट ज़रूर पालें, क्योंकि वो घर से चली जाती हैं। छठवां फ़ायदा यह है कि खरगोश को घर में रखने से बरकत होती है। और सातवां फ़ायदा यह है कि अगर आप किसी काम या किसी प्रॉब्लम से डिप्रेस रहते हो तो रैबिट ज़रूर रखो, क्योंकि रैबिट बहुत ही प्यारे होते हैं। इन्हें देखकर सारी तकलीफ़ें, दर्द, दुख ये सब ना दूर हो जाते हैं। घर में खरगोश ज़रूर पालना चाहिए, क्योंकि इन्हें भगवान विष्णु और भगवान इंद्रदेव का वरदान मिला है कि ये जहाँ रहेंगे वहाँ शांति और उन्नति ही होगी। इनकी कथा पौराणिक महाभारत से भी जुड़ी हुई है। तो आज का ब्लॉग यहीं तक रहेगा। तो आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छी लगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट में ज़रूर बताना और मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में किसी नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.